सब्सक्राइब करें स्टैप अहेड लर्निंग चैनल को ताकि आपको आपके स्टेडिंग में आने वारी प्रॉब्लेंग के सिल्विशन में शम्मिलते रहें गंटी दबाना मत भूलिए हलो एने वेलकम तो आप चैनल स्टैप अहेड लर्निंग आज का मारा टॉपिक है कंजाइनमेंट अकाउंट्स स्टैप्सक्राइब कर दीजिए बैल आइकन को प्रेस कर दीजिए अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीस लाइक कर देने हैं कमेंट की आज की वीडियो हमारी स्पेशल कमिशन विडेलकरड कमिशन वें स्टाउक इस पर है थीक है तब हम अपनी लेस्टेशन स्टाट करते हैं विलियम ओफ मदरास कंजाइन 300 चेस्ट ओफ टी एट 2000 पर चेस्ट तो जो जॉंसन ओफ न्यू देली पेंग फ्रेट 4000 और अधर एक्सपेंस जो विलियम से हमारा जो मदरास में रहता है उसने गुड्स भेजी किसको जॉंसन को जो न्यू देली में रहता है और उसने झाच इतना कीया 4000 & 2000 ठीक है जॉंसन सोल 250 चेस्ट आट 2500 पर यंद पर चैस्ट रही जो क्या विलिद ऊंसन जंटन कर्क था ती तो था कुड्वनर चैस्ट इसने कैश स्सक्रीट और एक्स्वन दूसन इंखय थे सि हमारा टी conducting his commission at 5% normal, 2.5% overriding and half percent Dell credit, ठीक है, Dell credit commission is to be given on total sales, ठीक है, Johnson found that one customers to home credit of 40 days were allowed paid only 4800 out of the total amount 5000, एक कस्टमर ऐसा है, जिसको 40 days का credit allowed किया गया था, पर उसने अभी तक चिल payout किया है 4800, एंड उसका total amount कितना था payout करने का 5000, ठीक है, तो वो किसको bear out करना परेका, क्या कहते हैं, क्योंकि ये Dell credit commission भी ले रहा है, ठीक है, other customers paid the amount due on due dates, ठीक है, closing stock was valued at 5750, closing stock हमें given out है, तो let's start the sum, first, सबसे पहले हम entry डालेंगे, consignment account debit to goods cents on consignment, ठीक है, 6 lakhs से, तो consignment account debit हो जाएगा, two goods cents on consignment, 6 lakhs से, okay, then हमारे उसके expenses डाल लेंगे, consignment account debit to bank, bank से payout करेंगे, जो भी expense किया है, expense हमने एक तो freight कर किया है, और एक other expenses, two thousand उसके किया है, four plus two, six thousand हमने other expenses payout किया है, bank से, ठीक है, उसके बाद उसने john ने भी expenses payout किया है, same entry उसकी भी आजाएगी, two johnson की, ठीक है, expenses क्योंकि उसने bank से नहीं किया, उसने अपने jib से किया है, वो अपने jib से किया हुए खर्चे को बाद में cut out करेगा, तो उसकी entry आएगी, johnson की, जो उसने expenses किया है, consignment account debit to johnson, ठीक है, उसके बाद हमने जो sales किया है, उसकी entry डाल लेते हैं, देखो, johnson account debit to consignment account, ठीक है, 6,80,000, 6,80,000 कैसे आए, 250 into 2500 करें, तो हमारा आता है, 6,25,000, 250 into 2500 को multiply करें, तो हमारा आता है, 6,25,000, ठीक है, और 25 into 2020 करें, तो 2,200 करें, तो हमारा आता है, 55,000, तो उनों को plus order करें, तो हमारा आता है, 6,80,000, ठीक है, यह sales एंट्री होगी, john account debit to consignment account, तो यह consignment account, इस साइड पे john account by john sales लिखे, 6,80,000 की एंट्री आगी, ठीक है, और अब commission वाला point, देखो, हमने total कितनी commission देनी है उसको, 5 normal commission, 2 and half उसको overriding commission, and half उसको dial कर दे, तो total हमारी commission का होता है, 8%, ठीक है, तो 6,80,000 का हम 8% उसको देंगे, ठीक है, 54,400, ठीक है, और उसके expense तो हमने पहले डाल दी थी, तो हमारा, अब हम, क्या कहते हैं, हम अपनी closing stock हमें given है, वो डाल देंगे, तो credit side से हमारा debit side minus order की है, तो हमारा profit आता है, 66,350, ठीक है, यह हमने account बना लिया, ledger consignment account की posting कर ली, ठीक है, अब john का account बनाएंगे, ठीक है, john के account में simple entries हैं, जो उसने seal की हो, debit side में आ जाएंगी हमारी, और consignment में उसने, जो क्या कहते है, expenses पर किये हो, commission आ जाएगी उसकी, और buy bank से, हमारी जो sales में से, हमने अपनी commission और expenses minus कर दिए, 6,21,600, यह payout कर दिये जाएंगे, क्या कहते हैं, consignment को, जो sales से amount बच जाती है, ठीक है, यह तो हमने sum किया, जिसमें हमें closing stock की amount given थी, जिसमें हमें closing stock की amount नहीं given थी, वो sum हम कैसे कहेंगे, इससे पहले मैंने जो video बनाए थी, वो इसी से related थी, when, जब हमें closing stock की amount given नहीं होती थी, ठीक है, अगर किसी को closing stock find out करने में कोई problem है, तो मैं उस video को link description में दे दूँगी, आप जाकर इसको देख लीजीगा और अपने doubts को clear कर लीजीगा, कंजाइनी को डेल काइडर कमिशन दी जा रही है, तो इसका मतलब जो loss होगा, वो bear करेगा कंजाइनी द्वारा, तो इसके account में मतलब की कोई transaction नहीं होगी, क्योंकि वो अपनी तरफ से payout करेगा, कंजाइनी को, कंजाइनर को, ठीक है, उसको bear करने परेंगे loss, और वो उसमें से cutout नहीं करेगा, हमारी sale में से, amount में से, ठीक है, तो यह हमारा sum complete हो गया, अगर किसी को कोई problem है, तो please comment कर जिए गया, प्लीस मेरे channel को subscribe कर दीजिए, bell icon को press कर दीजिए, and video को like कर दीजिए, thank you,